ये यहाँ पे बहुत सारी बोट जो है जो वहाँ सामने फ्लैट में रहते हैं उन लोगों ने ख़रीदी हुई है, पर्सनल है इनकी। और बहुत सारी बोट यहाँ पे आप जो है रेंट पे ले सकते हैं।
刺激不？Hello。
अब जो है यहाँ पे ठंडी ठंडी हवा चल रही है। वहाँ पे जो चाइना पुलिस थी उसके बिल्कुल पास में चली गई थी हमारी बोट, तो इसलिए इन्होंने डिसाइड किया कि थोड़ा आगे की तरफ हम जो है मूव कर लेते हैं, तो ख़तरा रहता है आपस में टकराने का, तो हमने दूसरी साइड पे मूव कर लिया है।
就有 人在这把手机掉到大海里，你看，你说一 说拍视频，他 就过去找你。你把找干嘛？来坐 妈妈跟前小。
तो 1-2 किलोमीटर और अंदर जाएंगे और वहाँ पे हम बीच में फिर से रुक जाएंगे, वहाँ पे थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। काफ़ी अच्छा स्पेस है हमारी बोट के अंदर।
眼睛不起来，你给老给 你爸穿帮。
वाह भाई, इसका तो ऐसा लग रहा है कि हमारे साथ टकरा के ही मानेगा। आप चाहे तो सैया से शंघाई इसके थ्रू ट्रैवल कर सकते हैं। इसका साइज़ भी बहुत बड़ा है भाई, काफ़ी सारे लोग इसके अंदर आ सकते हैं। इसके अंदर आपको बार, रेस्टोरेंट, शॉप, छोटा मोटा मॉल भी मिल जाएगा। बहुत सारी चीज़ें आपको इसके अंदर फैसिलिटीज़ मिलने वाली है। इस बोट को हैंडल करने वाले जो है हमारे उस्ताद अमन भारद्वाज जी, और वो आगे मेरे साडू साहब। ये देखो भाई, इनकी वाली बोट के अंदर म्यूज़िक सिस्टम, ये वाली बोट खतरनाक है भाई, स्टंट मारते हैं इससे। सो मेरे दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हम वापस जा रहे हैं क्योंकि इस बोट के अंदर बैठे बैठे हमारे 3 घंटे और हमारे पैसे भी पूरे हो चुके हैं। और अमन का भी पहला एक्सपीरियंस है भाई, लेकिन बहुत छोटा है, डर रहता है कि ये कहीं गिर ना जाए, इसके लिए सिर्फ पकड़ के रखना पड़ता है। <laughs> और आप देख सकते हैं सबको लगभग मज़ा ही आया, सिर्फ यहाँ पे योगिता है जिसको चक्कर आ रहे हैं। तो भाई डीजल की स्मेल से उसको एलर्जी है, तो इस वजह से हमने उसको वहाँ पे लेटा दिया था। लेटने की भी प्रॉपर व्यवस्था है, बेडरूम भी है, वैसे तो बेडरूम भी है भाई नीचे। ले अमन, ये ले, ये ले, ये ले, आ आ आ कर बेटा।
10 से 15 मिनट की दूरी बाकी है, 10 मिनट के अंदर तकरीबन हम वहाँ पे पहुँच जाएंगे। देखो हेलो करो वीडियो में, हेलो करो, हेलो करो, हे बोलो हे। तो धीरे धीरे करके इसको भी हेलो भाई सिखा रहा हूँ। आगे आने वाले टाइम पे ये हमारे चैनल की बागडोर इसी के हाथ में देने वाला हूँ। हेलो करो अमन बेटा, हाय बेटा, यहाँ करो हाय कैमरे में, हाय से हेलो। ऑलमोस्ट सारी बोट जो है वापस घर की तरफ जा रही है, क्योंकि I think इनका टाइम लास्ट जो होता है 6:30 का होता है। तो बहुत मज़ा आया भाई आज। ये देखिए आप इस साइड पे ये छोटी वाली बोट। दोस्तों यहाँ पे सबसे ज़्यादा मज़ा आता है देखने के लिए ये मछुआरों की जो बोट है, इसको देखने में मज़ा आता है भाई। इसकी ऊंचाई बहुत कम होती है, लेकिन तब भी ये पानी के अंदर नहीं डूबती है। इसको जो है इस तरीके से डिज़ाइन किया होता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सारी कार्गो शिप है, कार्गो शिप है जिसके अंदर जो विदेशों में कंटेनर जाते हैं, माल जाता है, ठीक है। और ये भी कार्गो शिप है, लेकिन अलग अलग काम के लिए अलग अलग तरीके की कार्गो शिप डिज़ाइन की गई है। और जो भाई ये वाली बोट है इसके अंदर भी बहुत मज़ा है। ये लाइट वेट रहती है, लेकिन इसको मारुति सुजुकी की तरह ड्राइव कर सकते हैं, कहीं पे भी घुसा सकते हैं। दोस्तों आप वहाँ देख सकते हैं समुद्र के बिल्कुल बीचों बीच यहाँ पे बिल्कुल एक बोट कार्गो शिप के डिज़ाइन में एक टेम्पल बनाया हुआ है। आस पड़ोस की जो पुरानी बोट है उनको भी जो है टेम्पल में कन्वर्ट कर दिया। वहाँ पे बिल्कुल बीच पे सेंटर में एक टेम्पल है, बहुत अच्छा आपको नज़र आ रहा होगा वो वाला टेम्पल। अभी भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगी हुई है। मैं पहले यही समझ रहा था ये भी एक बोट है, लेकिन ये कोई बोट नहीं है, कोई क्रूज़ नहीं है, ये एक टेम्पल है भाई। और ये वाली आप देख सकते हैं, ये वाली जो बोट है ये चलती है पुराने तरीके से, जो पर्दे वाले तरीके से। इस पर्दे को ऊपर किया जाता है, फिर रस्सी से इसको कंट्रोल किया जाता है भाई।
没有什么海鸥，是这边太工业化了。你看船，
ये देखिए आप, इसमें से ये छोटी वाली बोट जो है इस लाइन में लगी हुई है। कोई भी बोट आप ले सकते हैं, 3 घंटे के लिए आपको मिलेंगी, 15 से 20 हज़ार रुपये लेते हैं। अगर आपका ग्रुप बड़ा है, 10-15 लोगों के लिए भाई यही वाली बोट अच्छी है, तो 15 से 20 हज़ार रुपये इसका रेंट है।
我抱孩子，我抱着孩子我不好看。老公，我抱着孩子，我是歪的。
जी पे आता हूँ। दोस्तों आपको इनमें से कौन सी वाली बोट पसंद है, आप कौन सी वाली बोट रेंट पे लेना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। तो दोस्तों ये है यहाँ के अमीर लोगों की ज़िंदगी। ये यहाँ पे बहुत सारी बोट जो है जो वहाँ सामने फ्लैट में रहते हैं उन लोगों ने ख़रीदी हुई है, पर्सनल है इनकी। और बहुत सारी बोट यहाँ पे आप जो है रेंट पे ले सकते हैं।
可以拉开。
मज़े तो इस बोट में चले हुए भाई।